नमस्कार दोस्तों, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम 11 से 15 जनवरी 2022 के सभी daily best current affairs question with detail के साथ कंप्लीट करेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर फटाफट। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे निम्न में से किसके द्वारा जारी किया गया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा बी, सांख्यिकी और कार्यालय मंत्रालय के द्वारा। एनएसओ अर्थात राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे जारी किया जाता है। एनएसओ सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तिमाही रोजगार सर्वे, क्वार्टरली जो सर्वे होता है तीन मंथ का, all India quarterly survey establishment based employment surveys का एक हिस्सा है। A Q E E S labour bureau द्वारा जारी किया जाता है, जो श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के अंतर्गत आता है। इसके अंतर्गत नौ क्षेत्रों की उन कंपनियों को कवर किया जाता है जिनमें दस और इनसे अधिक लोग काम करते हैं। ये नौ क्षेत्र हैं विनिर्माण, कंस्ट्रक्शन, शिक्षा, स्वास्थ्य, परिवार, अकोमोडेशन एंड रेस्टोरेंट, IT, BPO, वित्तीय सेवाएं और परिवहन। नेक्स्ट है आज का जीके ज्ञान देख लेते हैं। असम का सर्वोच्च पुरस्कार क्या है? असम वैभव है। ओके, और 2021 में असम वैभव पुरस्कार से किन्हें सम्मानित किया गया है? तो रतन टाटा जी को सम्मानित किया गया है। अब देख लेते हैं हम जुडीमा राइस वाइन, वोको चावल और तेजपुर लीची, इन सभी को मिल चुका है जीआई टैग। ये कहाँ से संबंधित है? तो ये असम राज्य से संबंधित है। जुडीमा राइस पूर्वोत्तर भारत की पहली शराब है जिसे जीआई टैग मिला हुआ है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं पुतोला नाच। पुतोला नाच भी इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि ये कोविड नाइन्टीन के प्रति लोगों में जागरूकता के लिए हाल ही में चर्चा में आया है। तो याद रखेंगे किस राज्य में होता है पुतोला नाच, तो ये भी होता है असम में। असम का एक और डांस है कौन सा? बिहू नृत्य। बिहू नृत्य ये भी कहाँ से है? असम से। नेक्स्ट देख लेते हैं विश्व बैंक ने वित्तीय वर्ष 2022 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान व्यक्त किया है? तो राइट आंसर होगा 8.3 परसेंट। कितना? 8.3 परसेंट। ओके, देखिए यहाँ पर आपका आरबीआई, विश्व बैंक, आईएमएफ और संयुक्त राष्ट्र संघ, ये चारों के जो भी अनुमान होंगे 2022 में भारत की जीडीपी को लेकर, ये आपको याद रखने, क्योंकि इन चारों से रिलेटेड क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। देख लेते हैं विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1944 में। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? डेविड मलपास है। हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? न्यूयॉर्क अमेरिका में मिलेगा।
Ease of doing business report कौन जारी करता था? तो ये विश्व बैंक ही जारी करता था। और इसमें अभी क्या हो गया है, क्यों है चर्चा में? तो विश्व बैंक ने इसका जो प्रकाशन है इसको जारी करती थी तो इसे रोक दिया है, बंद कर दिया है। क्यों? क्योंकि क्या हुआ था, कुछ समय पहले ये न्यूज़ आई थी, मीडिया रिपोर्ट्स आई थी कि चाइना के द्वारा जो अपना डाटा दिया जाता था विश्व बैंक को, उसमें गड़बड़ होती थी, वो जानकारी भ्रामक होती थी, इसलिए ease of doing business report का प्रकाशन विश्व बैंक के द्वारा बंद कर दिया गया है। विश्व बैंक में सर्वाधिक रेमिटेंस कौन सा देश प्राप्त करता है? विश्व में सर्वाधिक रेमिटेंस कौन सा देश प्राप्त करता है? तो देखो ये जो रेमिटेंस रिपोर्ट है ये भी कौन जारी करता है? याद रखना, विश्व बैंक जारी करता है। इसमें क्या होता है, कोई व्यक्ति यूएसए में जा रहा है, कोई इंडियन, ओके, ये यूएसए में जाता है, यहाँ पर पैसे कमाता है और कहाँ भेजता है? इंडिया में भेजता है। तो इस पैसे को ही क्या कहा जाता है? रेमिटेंस कहा जाता है। और विश्व में सर्वाधिक रेमिटेंस कौन सा देश प्राप्त करता है? हमारा प्यारा देश भारत प्राप्त करता है। दूसरे स्थान पर कौन आता है? चीन आता है, याद रखिएगा। एस रामेश्वर का संबंध किस क्षेत्र से है? तो ये मलयालम कवि हैं, हाल ही में इनका निधन हो गया है, तो आप याद रखेंगे एस रामेश्वरम। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, हाल ही में निम्न में से किन के मध्य यूक्रेन में चल रही हलचल को लेकर वार्ता हुई है? आप लोग सभी जानते हैं यूक्रेन में क्या हलचल चल रही है। ये अंदाजा जताया जा रहा है कि रूस यूक्रेन के अन्य हिस्सों पर कब्जा कर सकता है, जैसा रूस के द्वारा यूक्रेन के क्रीमियाई क्षेत्र पर किया गया था। ओके, तो देख लेते हैं किन किन के मध्य हुई ये वार्ता। तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा सी, नाटो और रूस के मध्य हुई है। ये आप मैप देख रहे हैं, ये पूरा जो ऑरेंज क्षेत्र आप देख रहे हैं, इस पूरे क्षेत्र में भी क्या लगी हुई है, सेना लगी हुई है ना। ये है यूक्रेन का क्रीमियाई क्षेत्र, जिससे किसने, रूस ने कब्जा कर लिया था, है ना। और यहाँ पर आप याद रखेंगे, मैप जो हम देखते हैं तो उसका उद्देश्य ये होता है कि आसपास कौन से देश हैं, किन से सीमा लग रही है, तो आपको याद रखना चाहिए रोमानिया, माल्डोवा, पोलैंड, बेलारूस की सीमा यूक्रेन से लगती है। और सी ऑफ अजोव, अजोव सागर के किस किस के बीच में है, तो याद रखिएगा ये यूक्रेन और रशिया के बीच में है, ठीक है। तो ये क्रीमियाई क्षेत्र भी आप याद रखेंगे। हाल ही में रूस और नाटो ने यूक्रेन में चल रही हलचल को लेकर वार्ता की है। नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स, कहाँ, बेल्जियम में। नाटो रसिया काउंसिलिंग के बैनर तले यह बातचीत संपन्न हुई है। नाटो की स्थापना 1949 में नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी के तहत हुई थी। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी को वॉशिंगटन ट्रीटी के नाम से भी जाना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी को और क्या कहते हैं, वॉशिंगटन ट्रीटी भी कहते हैं। इसके संस्थापक सदस्य देशों में कनाडा, अमेरिका और पश्चिमी यूरोप के देश शामिल हैं। नाटो में सभी निर्णय सभी सदस्यों की सहमति से ही लिए जाते हैं। ज्ञात है कि पहली बार ऐसा हुआ है जब नाटो के शिखर सम्मेलन में चीन को क्या बताया गया है? ग्लोबल सिक्योरिटी के लिए खतरा बताया गया है। चीन के अतिरिक्त नाटो ने रूस और आतंकवाद को भी वैश्विक सुरक्षा के लिए खतरा बताया। तीनों चीज याद रखेंगे। नाटो ने किस किस को ग्लोबल सिक्योरिटी के लिए खतरा बताया है? तो पहले स्थान पर आएगा आपका चीन, दूसरे स्थान पर आएगा रूस और तीसरा है आपका आतंकवाद। आज का जीके ज्ञान, अठारह, पंद्रह से अठारह वर्ष आयु वर्ग के बच्चों का संपूर्ण टीकाकरण किस राज्य में हो चुका है, किस यूटी मतलब केंद्र शासित प्रदेश में हो चुका है? तो याद रखेंगे यहाँ पर लक्षद्वीप में हो चुका है। ओके, कौन बना है? लक्षद्वीप बना है। कमेंट सेक्शन में बताओ लक्षद्वीप की कैपिटल क्या है। नेक्स्ट है, ट्यूबरक्लोसिस मुक्त होने वाला पहला यूटी या टीबी मुक्त होने वाला पहला यूटी कौन सा बना है? तो ये भी बना है लक्षद्वीप। हंड्रेड परसेंट दोनों डोज कोविड नाइन्टीन लगाने वाला पहला कौन बन गया है? तो ये भी बन गया है लक्षद्वीप। ठीक है, पहला पूर्णतः जैविक केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है जहां पर जैविक कृषि होती है, ऑर्गेनिक कृषि होती है? तो ये है आपका लक्षद्वीप। सुअर से हृदय प्रत्यारोपण किस व्यक्ति में हुआ है? डेविड बेनेट में हुआ है। कहाँ हुआ है? यूएसए में हुआ है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डेविड बेनेट का नाम आप बिल्कुल नहीं भूलेंगे। और ये कहाँ पर हुआ है कारनामा? यूएसए में हुआ है। मतलब हम हमारे दिलों में, हमारे मतलब दिल की जगह जानवरों का दिल धड़केगा। ठीक है, मिशन अमानत, मिशन अमानत क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। रेलवे, भारतीय रेलवे द्वारा चलाया जा रहा है। जिन यात्रियों का सामान खो जाता है तो उसकी खोज की जाएगी और यात्रियों तक सामान पहुंचाया जाएगा। किसके तहत? मिशन अमानत के तहत। मिशन कवच कुंडल कौन सी राज्य सरकार चला रही है? महाराष्ट्र चला रही है। कौन है महाराष्ट्र के सीएम? उद्धव ठाकरे। राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। क्या होगा इस मिशन के तहत? तो इस मिशन के तहत कोविड नाइन्टीन का जो वैक्सीनेशन है उसे ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा दिया जाएगा महाराष्ट्र में। तो इसे कहा जा रहा है mission Kavach Kundal. North East festival ninth संस्करण कहाँ हुआ? असम के गुवाहाटी में। क्यों असम के गुवाहाटी में क्यों हुआ भाई? ये तो दिल्ली में प्रस्तावित था, तो दिल्ली में क्यों नहीं हुआ? दिल्ली में इसलिए नहीं हुआ क्योंकि दिल्ली में हो गए हैं ओमिक्रॉन के केसों में वृद्धि, इसलिए इसे दिल्ली से शिफ्ट करके कहाँ किया गया? असम के गुवाहाटी में आयोजित किया गया। आई होप क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारत द्वारा निम्न में से किस देश के साथ औपचारिक मुक्त व्यापार समझौते पर वार्ता शुरू की गई है? ठीक है, राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर हमारा? देखो, हमारा एक मुक्त व्यापार समझौता इजराइल के साथ पूरा हो चुका है। अब हम इसे फिर से पुनः इस इजराइल के साथ एफएटीए पे बात कर रहे हैं, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर। लेकिन इसके साथ ही हाल ही की बात हो रही तो हमने किसके साथ शुरू की है वार्ता? यूनाइटेड किंगडम के साथ शुरू की है, यूके के साथ शुरू की है। और अभी आप लोगों ने सुना होगा न्यूज़ में, यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन, वो फंस गए हैं एक शराब पार्टी के चक्कर में। उनकी उस शराब पार्टी की वीडियो वायरल हुई, फोटो फोटो वायरल हुई है और वहाँ के लोग मांग रहे हैं इनसे इनका इस्तीफा, कि आपको इस्तीफा देना चाहिए। चलो देखते हैं। और ये भी न्यूज़ है कि वहाँ पर अब पहला भारतीय व्यक्ति क्या बन जाएगा, शायद बन जाए ब्रिटेन का प्रधानमंत्री। क्या नाम है उनका? ऋषि सुनक। चलो यहाँ देखते हैं आगे। हाल ही में भारत और यूनाइटेड किंगडम ने औपचारिक मुक्त व्यापार समझौते पर वार्ता शुरू की है। वर्ष 2030 तक दोनों देशों के बीच व्यापार को दुगना करने के उद्देश्य से यह वार्ता शुरू की गई है। मुक्त व्यापार समझौता क्या होता है? दो या दो से अधिक देशों के बीच आयात और निर्यात में आने वाली बाधाओं को कम करने के लिए यह एक समझौता होता है, उसे ही क्या कहा जाता है? मुक्त व्यापार समझौता। मुक्त व्यापार समझौता फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के तहत समझौता करने वाले देश एक दूसरे के आयात एवं निर्यात पर या तो कम, बहुत कम या कोई भी सरकारी टैरिफ कोटा आदि नहीं लगाते हैं। भारत ने अब तक संयुक्त राष्ट्र, सॉरी, संयुक्त अरब अमीरात, यूनाइटेड किंगडम, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा के साथ द्विपक्षीय मुक्त व्यापार समझौता नहीं किया है, लेकिन इन सब पर अभी वार्ता चल रही है। फ्यूचर में हम देखेंगे कि इन सभी के साथ हमारा एफ टी ए साइन हो चुका होगा। हालांकि इन देशों के साथ द्विपक्षीय मुक्त व्यापार समझौते पर भारत की बातचीत चल रही है। नेक्स्ट देख लेते हैं आज का जीके ज्ञान। विनय कुमार त्रिपाठी भाई बहुत ज्यादा चर्चा में कौन बन गए हैं? रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ बन गए हैं। कौन? विनय कुमार त्रिपाठी। उत्तरी ध्रुव पर भारत का अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? हिमाद्री है। मिसाइल मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? APJ Abdul Kalam. Rocket man of India किसे कहा जाता है? के सिवान। याद रखिएगा, रॉकेट मैन ऑफ इंडिया के सिवान को कहा जाता है। और अभी के सिवान कौन थे भाई? तो भाई ये थे इसरो के अध्यक्ष। और अब इसरो के अध्यक्ष कौन बन गए हैं? एस सोमनाथ बन गए हैं। कौन बन गए हैं? एस सोमनाथन बन गए हैं इसरो के नए अध्यक्ष। याद रखेंगे आप लोग। भारत की सबसे उम्र दराज भालू गुलाबो, गुलाबो का हाल ही में निधन हो गया। कहाँ हो गया गुलाबो का निधन? तो गुलाबो का निधन मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित राष्ट्रीय वन विहार जो संस्थान है यहाँ पर हो चुका है। क्या थी ये गुलाबो? गुलाबो एक भालू थी, याद रखिएगा, मादा भालू थी और इसका निधन हो गया है। विश्व पशु दिवस कब मनाया जाता है? चार अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व पशु दिवस चार अक्टूबर को मनाया जाता है। विश्व कृषि पशु दिवस कब मनाया जाता है? जिनका उपयोग कृषि में किया जाता है उन पशुओं के लिए दिवस दो अक्टूबर को मनाते हैं। कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए? अली खान इस्माइल लोब। अली खान इस्माइल लोब बन गए कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री। और कजाकिस्तान के साथ एक और फैक्ट जुड़ा हुआ है, कौन सा भाई? कजाकिस्तान विश्व का सबसे बड़ा लैंड लॉक्ड देश है। इसका मतलब क्या होता है? इस जो वह क्षेत्र जिसकी सीमा किसी भी अंतरराष्ट्रीय जलीय सीमा से नहीं लगती, जो देश चारों तरफ से अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से तो घिरा हुआ है लेकिन उसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा समुद्र से नहीं लगती, तो उसे क्या कहा जाता है? लैंड लॉक्ड या भू आबद्ध देश कहा जाता है। कौन है? कजाकिस्तान है। अभी इसके पड़ोसी जो दो देश हैं, अब याद रखो, देखो Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, इन पांचों देशों के जो शिखर नेता हैं, ठीक है, पांचों देशों के जो राष्ट्रपति हैं, उन्हें हमने हमारे 26 जनवरी 2021 के गणतंत्र दिवस समारोह में, 22 के गणतंत्र दिवस समारोह में आमंत्रित किया था। अब ये आ रहे हैं या नहीं ये कह नहीं सकते, है ना, लेकिन उससे पहले ही इन तीन देशों से जुड़ी हुई न्यूज़ क्या है? कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए? अली खान इस्माइलोव बन गए। और उज्बेकिस्तान से जुड़ी हुई न्यूज़ क्या है कि भाई यहाँ पर क्या हो गई थी, बहुत ज़्यादा हिंसा हो गई थी, फिर उसके बाद ये हिंसा अब थम गई है। अब आगे देखते हैं यहाँ से कोई आता है या नहीं। फिर तुर्कमेनिस्तान से जुड़ी हुई हमने एक न्यूज़ कल ही देखी थी कि तुर्कमेनिस्तान जो नर्क का दरवाज़ा कहा जा रहा है, इसके यहाँ जो गैस क्रेटर है, ठीक है, बड़ा सा, उसे क्या कर रहा है, बंद कर रहा है, जो कि तुर्कमेनिस्तान में पर्यटन के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण साइट्स थी, ठीक है। तो तीनों चीज़ें आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में हाल ही में चर्चा में रही ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2022 निम्न में से किस संस्था या संगठन के द्वारा जारी की जाती है? राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा सी, विश्व आर्थिक मंच, या ऐसे हम कहेंगे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। हाल ही में विश्व आर्थिक मंच द्वारा ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2022 जारी की गई है। यह रिपोर्ट प्रतिवर्ष जारी की जाती है। यह रिपोर्ट पांच श्रेणियों, आर्थिक, सामाजिक और तकनीकी में जोखिम, पर्यावरण, भू राजनीतिक जोखिमों का पता लगाती है। विश्व आर्थिक मंच एक अंतर्राष्ट्रीय गैर लाभकारी संगठन है। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के दावोस में स्थित है। इसके द्वारा आयोजित किया जाने वाला दावोस सम्मेलन, ये भी स्विट्जरलैंड में ही है, दावोस शहर। यहाँ पर इसके द्वारा प्रतिवर्ष दावोस सम्मेलन आयोजित किया जाता है। इसमें राजनीति, पर्यावरण, साइंस, हर क्षेत्र के जो महत्वपूर्ण व्यक्ति और प्रसिद्ध व्यक्ति होते हैं उन्हें इन्वाइट किया जाता है और ये सम्मेलन इसका बहुत ज़्यादा फेमस है। देख लेते हैं जीके ज्ञान फटाफट। Resolved uniting nation and divided world biography किसकी है? बान की मून। बान की मून कौन थे भाई? बान की मून दक्षिण कोरिया के व्यक्ति हैं और ये संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव रह चुके हैं। ओके, इनकी बायोग्राफी आई है resolved uniting nation and dividing world. Okay, I am no मसीहा किसकी ऑटोबायोग्राफी है? सोनू सूद की है। ओके, सच कहूं तो किसकी बायोग्राफी ऑटोबायोग्राफी है? नीना गुप्ता की है। किसकी है? नीना गुप्ता की। इसरो के नए चीफ कौन होंगे? एस सोमनाथन होंगे। कौन होंगे? एस सोमनाथन होंगे। राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के नए निदेशक कौन बने हैं? जी अशोक कुमार बने हैं। ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? अलका मित्तल बनी है। कौन बनी है? अलका मित्तल बनी है। इंडियन कोस्ट गार्ड के चौबीसवें प्रमुख कौन बन गए हैं? वी एस पठानिया बन गए हैं। वी एस पठानिया बन गए हैं, याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहे मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम की स्थापना किस वर्ष की गई थी? राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा ए, 1987 में हुई थी मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम की स्थापना। हाल ही में मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम के 35 देशों के बीच एक अनौपचारिक और सुरक्षित साझेदारी हुई है, जिसका उद्देश्य मिसाइल टेक्नोलॉजी एवं उन मानव रहित हवाई वाहनों, कौन ड्रोन, मानव रहित वाहन होते हैं, ड्रोन के प्रसार पर रोक लगाना है, जो 300 किलोमीटर से अधिक दूरी तक 500 किलोग्राम से अधिक पेलोड ले जाने ले जा सकते हैं। तो ऐसे ड्रोन पर रोक लगाई जाएगी जो 300 किलोमीटर से अधिक और 500 किलोग्राम से अधिक पेलोड ले जाते हैं, क्योंकि ये खतरा है किसी भी देश की सुरक्षा के लिए। इसके सदस्य देश एम द्वारा नियंत्रित किए जाने वाले ड्रोन को उन देशों को सप्लाई नहीं कर सकते जो एमटीसीआर का सदस्य नहीं है। इसकी स्थापना कब हुई थी? मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम की तो 1997 में हुई थी। किसके द्वारा की गई थी? जी सेवन कंट्रीज के द्वारा की गई थी। चलो फटाफट बताओ कमेंट सेक्शन में जी सेवन में कौन से सात देश आते हैं। इसमें निर्णय सभी देशों की सहमति से लिए जाते हैं। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र ने वित्तीय वर्ष 2022 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर रहने का अनुमान व्यक्त किया 6.5 परसेंट रहेगी 2022 में। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। 24 अक्टूबर को ही क्या मनाया जाता है? इसलिए यूनाइटेड नेशन डे मनाया जाता है। ओके, संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान में कौन है इसके प्रमुख? तो इसके प्रमुख एंटोनियो गुतरेस हैं। कहाँ से हैं? पुर्तगाल से, याद रखेंगे। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा मोटे अनाज का वर्ष घोषित किया गया कब? 2023 को। किस देश के प्रस्ताव था ये मोटे अनाज को घोषित करने का? तो हमारे प्यारे देश भारत ने ये प्रस्ताव रखा था कि मोटे अनाज का वर्ष घोषित किया जाए और इसे पोषण की दृष्टि से महत्वपूर्ण बनाया जाए। ठीक है, मोटे अनाज में आपकी मक्का, ज्वार, बाजरा ये सभी आ जाते हैं। United Nation Women for Leadership Commitment Award 2021 की विजेता कौन बनी है? दिव्या हेगड़े बनी है। ओलंपिक पदक विजेता एथलीट डियॉन लैंडोर का निधन हो गया। किस देश से संबंधित थे ये? तो ट्रिनिडाड एंड टोबैगो थे, टोबैगो से थे। 100 मीटर की जो दौड़ होती है उसमें एक्सपर्ट थे। पुस्तक Indomitable Working Women Notes on Life Work and Leadership पुस्तक की लेखक या किसकी ये बायोग्राफी है? तो राइट आंसर होगा अरुंधति भट्टाचार्य, जो एसबीआई की क्या रह चुकी थी, अध्यक्ष रह चुकी थी। ठीक है, एसबीआई बैंक की। और वर्तमान में एसबीआई बैंक के अध्यक्ष कौन है? दिनेश कुमार खारा हैं, दिनेश कुमार खारा। तो याद रखेंगे किसकी ऑटोबायोग्राफी है? अरुंधति भट्टाचार्य की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका द्वारा निम्न में से किस देश के साथ हथियार कार्यक्रम पर प्रतिबंध लगाया गया है? राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा बी, उत्तर कोरिया के द्वारा। ठीक है, इन्होंने क्या करा, ट्रेन पर रखकर मिसाइल का परीक्षण कर लिया भाई। ठीक है, ये याद रखो, ये 38 जो पैरेलल लाइन है ये किन देशों को अलग करती है? नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को। ओके, ये ऊपर नॉर्थ कोरिया है, नॉर्थ कोरिया के शासक के बारे में बताने की आपको कोई आवश्यकता नहीं है। इन्होंने रोने गाने पर प्रतिबंध लगा दिया, सभी के एक जैसे नाम होंगे, एक जैसी हेयर कटिंग होगी, ड्रेस भी डिसाइड है कौन कैसी ड्रेस पहनेगा। ठीक है, तो ये यहाँ पे जो तानाशाही चलती है ये नॉर्थ कोरिया में और ये साउथ कोरिया है, तो याद रखेंगे दोनों को। हाल ही में अमेरिका ने उत्तर कोरिया के हथियार कार्यक्रम पर प्रतिबंध लगाया है। उत्तर कोरिया द्वारा किए गए विभिन्न मिसाइल परीक्षणों के बाद अमेरिका ने यह निर्णय लिया है। द्वितीय विश्व युद्ध में जापान की हार के बाद मित्र देश याल्टा सम्मेलन 1945 में कोरिया को चार देशों के संरक्षण में रखने पर सहमत हुए थे, जिसे क्या कहा गया था? ट्रस्टीशिप का प्लान कहा गया था। शीत युद्ध के दौरान अमेरिका और सोवियत संघ के बीच तनातनी के कारण ट्रस्टीशिप प्लान क्या हो गया था? असफल हो गया था।
इससे पहले कि कोई ठोस योजना तैयार की जा सके, सोवियत संघ ने कोरिया पर आक्रमण कर दिया। इसके बाद बनी स्थितियों के परिणाम स्वरूप हमारे सामने आए उत्तर कोरिया, सोवियत संघ एवं दक्षिण कोरिया मुख्यतः अमेरिका के पाले में हो गए। मतलब जो उत्तर कोरिया है, आज भी आप देखते हैं उत्तर कोरिया के तानाशाह के रूस और चाइना से ही रिलेशन है विश्व में, ठीक है। और जो दक्षिण कोरिया है इसके अमेरिका के साथ विश्व के सभी देशों से संबंध है। अड़तीसवीं समानांतर रेखा के जरिए उत्तर कोरिया दो भागों में बढ़ गया, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया। क्या बोलते थे पहले से? कोरियाई प्रायद्वीप। नेक्स्ट है, राइडर कप 2021 का विजेता कौन है? यूएसए। राइडर कप का संबंध किससे है? गोल्फ से है। याद रखिए, बहुत पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन। उबर कप 2021 का विजेता कौन बना? चीन बना। थॉमस कप 2021 का विजेता कौन बना? इंडोनेशिया बना। उबर कप और थॉमस कप का संबंध किस खेल से है? बैडमिंटन से है। ग्लोबल प्राइवेट बैंकिंग अवार्ड 2021 किसे ने जीता है? तो एचडीएफसी बैंक ने जीता है। कचाई लेमन फेस्टिवल, इसे हम डिटेल में देखेंगे आगे। ये किस, कहाँ, कौन सा संस्करण था? अट्ठारहवां। कहाँ आयोजित हुआ? मणिपुर में। दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क किबुल लमजाओ है। किस झील पर है? लोकटक झील पर है। कौन सा है नेशनल पार्क? किबुल लमजाओ मणिपुर में है। हाथी मिर्च और तमांगलांग संतरा को जीआई टैग दिया गया। ये दोनों कहाँ के हैं? तो ये दोनों मणिपुर के हैं। हाथी मिर्च और तमांगलांग संतरा जीआई टैग मिला है। किस राज्य के हैं? मणिपुर के हैं। सशस्त्र बल वयोवृद्ध दिवस कब मनाया जाता है? चौदह जनवरी को। कौन होते हैं? जो आर्मी से रिटायर्ड लोग होते हैं उनके लिए, आर्मी नेवी के जो सभी रिटायर्ड हमारे सैनिक अधिकारी होते हैं उनके लिए दिवस मनाया जाता है। Indian council of horticulture research के नए चेयरमैन कौन बन गए हैं? राघवेंद्र तंवर बन गए हैं, याद रखेंगे। आईएसएफआर 2021 रिपोर्ट के अनुसार वन और वृक्ष आवरण कितने वर्ग किलोमीटर बढ़ा है? दो हजार दो सौ इकसठ वर्ग किलोमीटर बढ़ा है। हाल ही में समाचारों में चर्चा में रही स्पेंगुगर झील, पेंगोंग तसोकर झील, हॉट स्प्रिंग, देपसांग प्लेन्स निम्न में से किन देशों के मध्य चर्चा में आए हैं? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा सी, भारत और चीन के मध्य आए हैं। यहाँ आप देखिए ये क्षेत्र है, ये अक्साई चीन है इधर, ठीक है। यहाँ पर है आपकी पेंगोंग लेक और यहाँ पर नीचे आता है ये है आपका दापसेंग, ठीक है। गलवान वैली के जस्ट ऊपर आता है आपका दापसांग प्लेन, हॉट स्प्रिंग, ठीक है। ये सभी किसके मध्य स्थित हैं? भारत और चीन के मध्य स्थित हैं। हाल ही में चीन पूर्वी लद्दाख में एक फ्रिक्शन पॉइंट से अपने सैनिकों को हटाने को लेकर तैयार नहीं हो रहा है। जब से भारत और चीन के बीच स्टैंड ऑफ शुरू हुआ है तब से दोनों देशों ने अपनी सेनाओं को पीपीपी 14 गलवान घाटी, चुसुल सब सेक्टर में कैलाश हाइट्स, पेंगोंग तसोकर झील, पीपीपी 17 ने गोगरा पोस्ट से हटा लिया है। अगर मैप में देखें तो दक्षिण से उत्तर की ओर व्यवस्थित क्रम इन चर्चित स्थानों का इस प्रकार होगा। स्पेंगुअर झील, फिर आएगी कौन सी? पेंगोंग तसोकर झील, फिर आएगा आपका हॉट स्प्रिंग और लास्ट में आएगा देपसांग प्लान। तो ये सभी को आप याद रखें।
आपसे यही क्वेश्चन पूछा जाएगा कि उत्तर से दक्षिण से सजाइए या दक्षिण से उत्तर की ओर सजाइए, तो आपको ये क्रम याद रखना है। नेक्स्ट ले, देख लेते हैं जीके ज्ञान। झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन। भारत का पहला हेली हब, मतलब हेलीकॉप्टर से संबंधित सारी सुविधाएँ आपको कहाँ मिलेंगी? गुरुग्राम में मिलेंगी। कौन है हमारे नागरिक उड्डयन मंत्री? तो ज्योतिरादित्य सिंधिया, याद रखिएगा। हरियाणा के वर्तमान डिप्टी सीएम कौन है? दुष्यंत चौटाला हैं। इन्होंने ही इस हेली हब का उद्घाटन किया है। देश का पहला ग्रीन एटीएम आपको कहाँ मिलेगा? गुरुग्राम में देखने को मिलेगा। इंटरनेशनल सोलर अलायंस का मुख्यालय आपको कहाँ मिलेगा? गुरुग्राम में मिलेगा। दुनिया का पहला जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ का पौधा कहाँ लगाया गया? असम में लगाया गया है। जीनोम सीक्वेंसिंग वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँगे कि जीनोम सीक्वेंसिंग वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है। सैटेलाइट फोन युक्त पहला नेशनल पार्क कहाँ मिलेगा? काजीरंगा नेशनल पार्क कौन सा है? असम का है। ठीक है, काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ है आपका? असम राज्य में है। काजीरंगा, मानस, औरंग ये सभी असम में मिलेंगे। ड्रोन फॉरेंसिक रिसर्च सेंटर कहाँ बना है? केरल में बना है। The all India sports of the deaf two thousand twenty twenty cricket championship 2023 कहाँ होगी आयोजित? केरल में। मतलब जो बहरे लोग होते हैं उनके लिए आयोजित की जाएगी कौन सी? टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप 2023 में केरल में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में India state of forest report 2021 किसके द्वारा जारी की गई? राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा ए, भारतीय वन सर्वेक्षण देहरादून के द्वारा ही जारी की जाती है। हाल ही में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, क्योंकि भारतीय वन सर्वेक्षण देहरादून इसी मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ने India state of forest report 2021 जारी की है। इस रिपोर्ट को भारतीय वन सर्वेक्षण देहरादून द्वारा तैयार किया जाता है। यह रिपोर्ट का सत्रहवां संस्करण है। पहली बार 1987 में यह रिपोर्ट प्रकाशित की गई थी। ओके, दो वर्षों में एक बार आती है, द्विवार्षिक रिपोर्ट है। इंडिया स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट के अनुसार देश भर में फॉरेस्ट कवर में निरंतर वृद्धि देखी गई है, परंतु पूर्वोत्तर में फॉरेस्ट कवर में गिरावट देखी जा रही है, जो कि एक चिंता का विषय है। रिपोर्ट के अनुसार अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड में फॉरेस्ट कवर में गिरावट देखी गई है। भारत का पहला, भारत का कुल फॉरेस्ट कवर सात लाख तेरह हजार सात सौ उन्यासी वर्ग किलोमीटर है, जो देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का इक्कीस दशमलव इकहत्तर प्रतिशत है। ज्ञात है कि 2019 में कुल भौगोलिक क्षेत्र का इक्कीस दशमलव सिक्सटी एट सिक्सटी सेवन परसेंट था। तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में फॉरेस्ट कवर में सबसे अधिक वृद्धि देखी गई है। याद रखिएगा, सर्वाधिक वृद्धि कहाँ हुई है? तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल में कवर हुई है। ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा वन क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश है। और अगर प्रतिशत की बात की जाएगी तो मिजोरम आएगा। प्रतिशत में कौन है? मिजोरम है। दोनों को आप याद रखेंगे, इन दोनों से क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो के नए चेयरमैन और स्पेस डिपार्टमेंट के नए सचिव कौन बन गए? एस सोमनाथ बन गए। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र आपको कहाँ मिलेगा? तिरुवनंतपुरम, केरल में मिलेगा। इसरो की स्थापना कब हुई थी? पंद्रह अगस्त 1969 को हुई थी। और डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? डीआरडीओ डीआरडीओ के प्रमुख कौन है? जी सतीश रेड्डी। इसकी स्थापना कब हुई थी? एक जनवरी 1958 को। डीआरडीओ अभी हाल ही में अपना कौन सा स्थापना दिवस मना रहा है? सिक्सटी फोर्थ मना रहा है, याद रखिएगा। इसरो के प्रथम चेयरमैन कौन थे? विक्रम साराभाई थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सुरक्षा चूक जो सुप्रीम कोर्ट द्वारा समिति गठित की गई उसके अध्यक्ष कौन बनाए गए? तो इंदु मल्होत्रा को बनाया गया है, ठीक है, इंदु मल्होत्रा। देश की पहली महिला वकील जो सुप्रीम कोर्ट में जज बनी तो वो भी इंदु मल्होत्रा थी। ये वकील थी कहाँ पर? दिल्ली हाई कोर्ट में, और इनको वकील के रूप में फिर क्या बनाया गया? जज बनाया गया। कहाँ? सुप्रीम कोर्ट में। तो ये दोनों पॉइंट याद रखेंगे, दोनों इंपॉर्टेंट है। सिक्किम के मुख्यमंत्री कौन है वर्तमान में? प्रेम सिंह तमांग है। इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल फेडरेशन के पहले गैर यूरोपीय अध्यक्ष कौन बन गए? मोहम्मद बिन सुलियान बन गए। कहाँ से हैं ये मोहम्मद बिन सुलियान? संयुक्त अरब अमीरात से हैं। Okay, best motion features drama का गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022 में किसे मिला? The power of the dog, the power of the dog को मिला है। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहे कमाल खान का निधन हो गया, वह निम्न में से किस क्षेत्र से संबंधित थे? राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा सी, पत्रकार थे कमाल खान एनडीटीवी के। हाल ही में एनडीटीवी के पत्रकार कमाल खान का 14 जनवरी 2022 को हार्ट अटैक के कारण निधन हो गया है, याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा किस निजी क्षेत्र की टेलीकॉम कंपनी के 35.8% हिस्से का मालिक बनने का फैसला किया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा वीआई, वोडाफोन आइडिया। केंद्र सरकार ने वोडाफोन आइडिया निजी टेलीकॉम कंपनी के 35.8% हिस्से का मालिक बनने का फैसला किया है, क्योंकि इस कंपनी की आर्थिक स्थिति बहुत अधिक खराब हो चुकी है। वोडाफोन आइडिया अपने बकाया राशि भी नहीं चुका पा रही है। वोडाफोन आइडिया पर 1.7 करोड़ रुपए का स्पेक्ट्रम और एजीआर बकाया है। AGR adjusted gross revenue department of telecom के द्वारा वसूला जाता है, तो ये भी ये नहीं दे पा रहे हैं। कंपनी की स्थिति यह है कि वह आज का ब्याज भी नहीं दे पा रही है। इस स्थिति में वोडाफोन आइडिया के बोर्ड ने 16,000 करोड़ रुपए ब्याज के बदले सरकार को 35.8% की हिस्सेदारी की माल के मालिक बना देगी, है ना। ये सरकार को बेच रहे हैं अपनी हिस्सेदारी। वोडाफोन पीएलसी की हिस्सेदारी कंपनी में 44.39% से घटकर अब क्या हो जाएगी? 28.5% पर आ जाएगी। वहीं आदित्य बिरला ग्रुप की हिस्सेदारी, मतलब आइडिया की जो हिस्सेदारी है, वो 27.66% से घटकर 17.8% पर आ जाएगी। इसी प्रकार केंद्र सरकार टाटा टेली सर्विस महाराष्ट्र, ये एक बैंक है टाटा टेली सर्विस महाराष्ट्र पर, सॉरी टाटा टेली सर्विस ये कंपनी है कहाँ पर? महाराष्ट्र में। इस पर भी एजीआर ब्याज के 850 करोड़ रुपए बकाया हैं। ये 800 करोड़ रुपए के बदले सरकार इनकी हिस्सेदारी खरीदेगी 9.5 परसेंट। अब सरकार हिस्सेदारी क्यों खरीद रही है? तो सीधी सी बात है, देखो भाई आज मार्केट में जियो है, ठीक है, और आइडिया वोडाफोन के साथ है, लेकिन क्या हो रहा है मार्केट में सिर्फ जियो रह जाएगा अकेला प्राइवेट कॉम्पिटिटर, तो मार्केट में क्या हो जाएगी, इसकी मोनोपोली स्थापित हो जाएगी। और इन्हीं की मोनोपोली की वजह से आपने देखा होगा अभी जो मोबाइल डाटा है उसके चार्ज इन्होंने अचानक से 300 से 400 रुपये बढ़ा दिए हैं। तो इस मोनोपोली को ख़त्म करने के लिए सरकार क्या करेगी, इनकी हिस्सेदारी खरीद रही है, जिससे कंपटीशन बराबर मात्रा में चलता रहे। नेक्स्ट है, हाल ही में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 प्रथम तिमाही पहले क्वार्टरली के के लिए जारी किया गया के अनुसार दुनिया का सबसे पावरफुल पासपोर्ट में भारत की रैंकिंग क्या है? राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा ए 83 है हमारी रैंकिंग। हाल ही में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स पार्टनर्स के द्वारा पहली तिमाही के लिए हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 की रैंकिंग जारी की गई। भारत को वर्ष 2022 में मध्य अफ्रीकी देश साओ टॉम एंड प्रिंसिप के साथ संयुक्त रूप से 83वें रैंक पर रखा गया है। पिछली रैंकिंग की बात करें तो भारत का स्थान 90 था, अर्थात भारत की रैंक में सात स्थानों का सुधार हुआ है। भारत के नागरिक 60 देशों में वीजा फ्री यात्राएँ कर सकते हैं। इस इंडेक्स में प्रथम स्थान पर संयुक्त रूप से सिंगापुर और जापान को रखा गया, मतलब सिंगापुर और जापान के जो नागरिक हैं ये एक सौ निन्यानवे देशों में क्या होगा, बिना वीजा के भी जा सकते हैं। ओके, यहाँ पर भारत के जो तीन पड़ोसी देश हैं इनकी रैंकिंग आप देख लीजिए। अफगानिस्तान, अफगानिस्तान को सबसे निचली रैंकिंग मतलब 111वीं रैंक मिली है और अफगानिस्तान के नागरिक सिर्फ बिना वीजा के सिर्फ पासपोर्ट के दम पे कहाँ जा सकते हैं, 26 देशों में जा सकते हैं। पाकिस्तान, पाकिस्तान को रैंक मिली है 108 और पाकिस्तान के नागरिक 31 देशों में बिना वीजा के जा सकते हैं। नेपाल की रैंक है 105 और नेपाल के नागरिक 37 कंट्रीज में बिना वीजा के जा सकते हैं। बांग्लादेश को रैंक मिली है 103 और बांग्लादेश के जो नागरिक है 40 देशों में बिना वीजा के जा सकते हैं। दूसरे स्थान पर जर्मनी और साउथ कोरिया को संयुक्त रूप से रखा गया है, 190 देश में जा सकते हैं। ये सभी देश दिए गए हैं कि इन देशों में ये लोग कहाँ-कहाँ घूम सकते हैं। ओके, तीसरे स्थान पर फिनलैंड, इटली, लग्जमबर्ग, चौथे स्थान पर ऑस्ट्रेलिया, डेनमार्क, फ्रांस, नीदरलैंड और स्वीडन, पांचवें स्थान पर आयरलैंड और पुर्तगाल हैं, छठवें स्थान पर Belgium, New Zealand, Norway, Sweden, USA और यूके को रखा गया है। सातवें स्थान पर Australia, Canada, Greece, check Republic और माल्टा को रखा गया है। आठवें स्थान पर पोलैंड और हंगरी को रखा गया है। नौवें स्थान पर लिथुआनिया और दसवें स्थान पर एस्टोनिया, लातविया और स्लोवानिया है। तो ये आप याद रखेंगे। हाल ही में देश का कौन सा पहला शहर बना है, बन गया है जहां वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट संचालित किया जा रहा है? तो राइट आंसर होगा केरल का कोच्चि।
ओके, यहाँ पर क्या शुरू की गई है? वाटर मेट्रो सर्विस शुरू की गई है। इसमें ये जो आप ये फेरी देख रहे हैं, ये पूरी की तेरो पूरी जैसी मेट्रो में व्यवस्था होती है वैसी ही ये ऐसी युक्त पचास सीटों की एक क्या होगी, मेट्रो होगी। हाल ही में कोच्चि, केरल का कोच्चि शहर देश का पहला जल मेट्रो परियोजना वाला शहर बन गया है। यह जल मेट्रो बोट बैटरी से संचालित होती है और लगभग पचास लोगों के बैठने की व्यवस्था होती है। यह अंतरराज्यीय जल परिवहन को बढ़ावा देगी। इस बोट के माध्यम से मेट्रो का अनुभव कराया जाएगा। पहली मेट्रो बोट का नाम मुजरिस रखा गया है। क्यों? जो प्राचीन कोच्चि में स्थित एक महत्वपूर्ण मसाला बंदरगाह था, उसी की याद में मुजरिस रखा गया है इस बोट का नाम। तो याद रखिएगा मुजरिस क्या है, पहली मेट्रो बोट है। कहाँ? कोच्चि में। इस जल मेट्रो प्रोजेक्ट की लागत कितनी है? सात सौ सैंतालीस करोड़ रुपए है। हाल ही में महाराष्ट्र सरकार के द्वारा बारहवें, मतलब ट्वेल्थ होगा यहाँ पर, है ना, ये बारहवीं हो गया, ट्वेल्थ भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2022 से निम्न में से किसे सम्मानित किया गया? राइट आंसर होगा हर्षाली मल्होत्रा। बजरंगी भाईजान मूवी आपने देखी है, उसमें ये छोटी बच्ची थी, अब ये बड़ी हो गई हैं और इन्हें का नाम क्या है? हर्षाली मल्होत्रा। इन्हें जो महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी, उनके द्वारा सम्मानित किया गया है, याद रखेंगे। महाराष्ट्र सरकार के द्वारा दिए जाने वाले बारहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार 2022 से बजरंगी भाईजान फिल्म में अभिनय करने वाली हर्षाली मल्होत्रा को सम्मानित किया गया। यह सम्मान महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी के द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य में स्थित सोमगो झील और नाथुला बॉर्डर को जोड़ने वाली सड़क का नाम नरेंद्र मोदी मार्ग रखा गया है, जिसे पहले जवाहरलाल नेहरू मार्ग के नाम से जाना जाता था? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा किस कहाँ किस राज्य में है, तो ये है आपके सिक्किम में। हाल ही में सिक्किम में स्थित सोम, अब आपसे ये पूछा जाएगा कि सोमगो झील कहाँ स्थित है, तो याद रखना सिक्किम में है। और नाथुला बॉर्डर को जोड़ने वाली सड़क का नाम वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम पर रखा गया। इस सड़क को पहले देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के नाम पर रखा गया था। 19.5 किलोमीटर लंबी इस सड़क का उद्घाटन सिक्किम के राज्यपाल गंगा प्रसाद जी के द्वारा किया गया है। याद रखेंगे गंगा प्रसाद कौन है? सिक्किम के राज्यपाल हैं। हाल ही में कचाई नींबू महोत्सव का आयोजन निम्न में से किस उत्तर पूर्वी राज्य में किया जा रहा है? राइट आंसर होगा ए, मणिपुर में किया जा रहा है। हाल ही में अठारहवां कचाई नींबू महोत्सव का आयोजन मणिपुर के उखरूल जिले के कचाई गांव में किया जा रहा है। मणिपुर के कचाई नींबू को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन प्राप्त है, मतलब जीआई टैग प्राप्त है। यह नींबू इस गांव में व्यापक रूप से उगाया जाता है, यह उत्पादन होता है। इस अनोखे प्रकार के नींबू को बढ़ावा देने एवं किसानों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से इस महोत्सव का आयोजन प्रतिवर्ष किया जाता है। और ये कितने वर्ष हो गए? अठारह वर्ष हो गए अभी तक, ये इसका अठारहवां संस्करण है। इसमें एस्कॉर्बिक अम्ल प्राचुर मात्रा में पाया जाता है। किसमें? नींबू में। वर्ष 2022 में इस महोत्सव की थीम क्या है? थीम इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। Organic Kachai lemon for Self environment and rural transformation, ठीक है, safe environment and rural transformation. हाल ही में देश के द्वारा, किस देश के द्वारा हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किया गया? राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा डी, उत्तर कोरिया के द्वारा किया गया है। हाल ही में उत्तर कोरिया ने हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण, मैंने आपको बताया, ट्रेन पर रखकर किया इन्होंने हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण। यह पृथ्वी की सतह से करीब करीब जा सकता है एवं बहुत कम समय में लक्ष्य को मार भी सकता है। हाइपरसोनिक मिसाइल विकसित करने की कोशिश में उत्तर कोरिया, अमेरिका और चीन जैसे देशों की श्रेणी में शामिल हो गया है। हाइपरसोनिक मिसाइल ध्वनि की गति से पाँच गुना अधिक गति प्राप्त कर सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में किसके द्वारा world economic situation and prospects report 2022 जारी की गई? राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा डी, संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने world economic situation and prospects report 2022 जारी की। इस रिपोर्ट के अनुसार 2022 में वैश्विक उत्पादन केवल 4.4 परसेंट और 2023 में 3.5 परसेंट बढ़ सकता है। ज्ञात है कि 2021 में वैश्विक उत्पादन 5.5 परसेंट बढ़ा था। रिपोर्ट के अनुसार दक्षिण एशिया काफ़ी जोखिम का सामना कर रहा है, जिसके कारण उसे 2030 एजेंडा को प्राप्त करने में काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा, मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को। ओके फ्रेंड्स, तो ये था हमारा 11 जनवरी से 15 जनवरी 2022 के सभी best current affairs question. I hope आपको लेक्चर पसंद आया होगा। आप हमें सभी different media, different social media platform पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएँ तो फटाफट से Study With Neelam चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching and take care.